Hello everyone, welcome back to Nirma Ka Zayka. ज़्यादा तेल खाना सबके सेहत के लिए नुकसानदेह है, इसलिए आज हम बिना तेल के कम खर्च में बनने वाले एक दिवाली की स्पेशल रेसिपी लेकर आए हैं, जो नमकीन है। इसको हम पोहे से बनाएंगे। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाया जाता है। वैसे तो इस नमकीन को तेल में डीप फ्राई किया जाता है, लेकिन हम इसको रोस्ट करके बनाएंगे, जो कम तेल में बनाएंगे, ये सेहत के लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने मूंगफली लिया है, जिसको पहले हमने रोस्ट कर लिया, इसको ठंडा करके इसका छिलका हटा लिया। अब कढ़ाई में तेल डाल देते हैं। तेल हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि इसको डीप फ्राई नहीं करना है। कम तेल में आप फूले फूले कैसे पोहे बनाएंगे, इसके लिए हम आपको ट्रिक बता रहे हैं। तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम नमक डाल देंगे। तेल के साथ हम पहले नमक डाल देंगे। अब इसमें हम मूंगफली डाल देते हैं। मूंगफली को हमने पहले ही भून लिया है बिना तेल के। अब तेल में डालेंगे तो ज़्यादा देर तक नहीं भूनना पड़ेगा, बहुत ही जल्दी ये बन के तैयार हो जाएगा, भुन जाएगा, ज़्यादा तेल नहीं लगेगा इसमें। अब मूंगफली के साथ ही अगर आपके पास नारियल है तो डाल सकते हैं। हम यहाँ पे कुछ काजू डाल देते हैं। काजू ऑप्शनल है, इसके जगह पे आप कुछ भी डाल सकते हैं या बस मूंगफली के साथ भी इस नमकीन को बनाया जा सकता है। बस कुछ देर इसको चला लेते हैं। भुनी हुई मूंगफली है तो बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो गई है। इसको अब हम तेल में से निकाल लेते हैं। काजू और मूंगफली को हम निकाल लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे किशमिश में फ्राई करके निकाल सकते हैं। जो बचा हुआ तेल है हमारा गरम, उसी में हम सात से आठ हरी मिर्च को बीच से काट के और डाल देंगे। हरी मिर्च को हम फ्राई करेंगे तो कुछ ज़्यादा देर तक फ्राई करेंगे और उसके बाद हम जब पोहा के साथ इसको भूनेंगे तो ये कुरकुरा हो जाएगा। एक चम्मच जीरा डाल देते हैं। यहाँ पे आप सूखी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन पहले जीरा डालेंगे, कुछ देर के बाद सूखी मिर्च डालेंगे। जीरा और मिर्च अच्छी तरह भुन गए हैं। इसमें हम कढ़ी पत्ते कुछ डाल देते हैं। कढ़ी पत्ता ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है और थोड़ा सा हम हींग डाल देते हैं। हींग से अच्छी खुशबू आएगी इसमें। बस अब ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, नहीं तो हमारा कढ़ी पत्ता जल जाएगा। इसके बाद जो पोहा हम रखे हैं उसको डाल देते हैं। एक कटोरी हमने यहाँ पे पोहा ले लिया है। अब इसको चला चला के भूनेंगे। कलरफुल बनाने के लिए थोड़ी सी इसमें हम हल्दी मिला देते हैं। अब इसको हम हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। इसको हम लो मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे तो पोहा हमारा अच्छा कुरकुरा नहीं बनेगा। पोहा हमारा भून के तैयार हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा मसाला रखे हैं घर का बनाया हुआ। इसमें जीरा है, धनिया है और सूखी लाल मिर्च है। इसका पाउडर थोड़ा सा डाल देते हैं। गैस को हमने बंद कर दिया। उसके बाद सारे मसाले डाल रहे हैं। ये बहुत जल्दी जल जाएगा क्योंकि पोहा भून के तैयार हो गया है और कढ़ाई भी हमारी बहुत गर्म है। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे गैस बंद करने के बाद भी। पोहा भुनने के पहले तो नहीं जलने का चांस है, लेकिन उसके बाद जल सकता है। पोहा हमारा तैयार हो गया। इसमें जो मूंगफली और काजू हमने फ्राई करके रखा था उसको भी डाल देंगे। डालने के बाद सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। नमक हमने पहले ही डाल दिया है, इसलिए नमक का इस्तेमाल यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। थोड़ा सा चाट मसाला डाल देते हैं।
चाट मसाला डालने के बाद हमारा पोहा नमकीन बनके तैयार हो गया है। बहुत ही आसानी से, बहुत ही झटपट बनके तैयार हुआ है। इसको हम कुछ देर ऐसे ही चलाते रहेंगे जब तक कढ़ाई हमारी ठंडी ना हो जाए। अब इसको एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। आप चाहें तो इसको डब्बा में भर के रख दीजिए और महीने तक खाइए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। कम तेल में बिना तले बनने वाली चिवड़ा पोहे की नमकीन की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।